नमस्कार दोस्तों, mausamsamachar बुलेटिन में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, अभी अभी बंगाल की खाड़ी से उठा हुआ चक्रवाती तूफान बेकाबू हो गया है तथा इस चक्रवाती तूफान की दिशा भारत की ओर मुड़ गई है। वहीं भारत मौसम विभाग के द्वारा तुरंत दोस्तों 25 राज्यों में अलर्ट जारी कर दिया गया है। आपको बता दें, भारत के 10 राज्यों में अगले 24 घंटों के दौरान भयंकर बारिश, ओलावृष्टि, शीतलहर और घना कोहरा पड़ने वाला है। दोस्तों बता दें, दिल्ली, यूपी समेत उत्तर भारत में अगले कुछ दिनों तक शीतलहर जारी रहने वाली है तथा यहीं पर ही भयंकर बारिश और ओलावृष्टि की संभावना जताई गई है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने भविष्यवाणी की है कि अगले कुछ दिनों तक दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार और पंजाब जैसे उत्तर भारतीय राज्यों में शीतलहर की स्थिति जारी रहेगी। वहीं स्काईमेट वेदर रिपोर्ट के अनुसार उच्च क्षेत्रों में बर्फबारी के कारण उत्तरी राज्यों में शीतलहर की स्थिति पैदा हो रही है। हालांकि IMD ने अगले कुछ दिनों में कुछ क्षेत्रों में भयंकर बारिश की भविष्यवाणी की है। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली और उत्तर प्रदेश में 31 जनवरी 2022 तक कड़ाके की ठंड पड़ने वाली है। उसके बाद धीरे-धीरे तापमान में गिरावट दर्ज होगी। वहीं दोस्तों आपको बता दें, भयंकर कोहरे के कारण कई जो ट्रेनें हैं वो रद्द कर दी गई हैं। IMD ने अगले 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश, विदर्भ और छत्तीसगढ़ में अलग-अलग इलाकों में ठंड से लेकर गंभीर ठंड के दिनों की स्थिति की भविष्यवाणी की है। अगले दो दिनों के दौरान मध्य प्रदेश और ओडिशा में अलग-अलग इलाकों में शीतलहर की स्थिति होने की संभावना है। वहीं अगले 24 घंटों के दौरान विदर्भ और छत्तीसगढ़ में ठंड धीरे-धीरे कम हो जाएगी। मौसम विभाग के अनुसार हिमालय क्षेत्रों के कुछ हिस्सों में भारी वर्षा और बर्फबारी की संभावना है, जबकि अरुणाचल प्रदेश में मध्यम बारिश होगी। वहीं पूर्वोत्तर राज्यों के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश की संभावना है। अगले चार दिनों के दौरान तमिलनाडु, पुडुचेरी, कराईकल, केरल और माही में और दोस्तों यहां पर अगले 48 घंटों के दौरान तटीय आंध्र प्रदेश और यनम में अलग-अलग हल्की बरसात होने की संभावना मौसम विभाग के द्वारा बताई गई है। दोस्तों मौसम से संबंधित सभी राज्यों की बिल्कुल सटीक जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेगी, इसलिए आप चैनल को अभी ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें तथा आप हमारी वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में दोस्तों हमें अवश्य बताएं। धन्यवाद।